हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और खुशहाल भी होंगे। सो आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर YouTuber Sadhana Soni happy with simple life. So guys, आज की डेट मैं आप लोग को बता दूं ट्वेंटी फिफ्थ फेब और आज डे है थर्सडे। सो अभी मॉर्निंग टाइम हो रहा है। सो आप सभी को गुड मॉर्निंग। और मैं आपको बता दूं कि अभी इतनी सुबह मैं कहाँ जा रही हूँ और टाइम बता दूं मैं रेडी क्यों हूँ। तो टाइम हो रहा है एट ओ क्लॉक और अभी मुझे कहीं जाना है। सो बहुत ही जल्दी मैं आप लोग को एक गुड न्यूज़ देने वाली हूँ। तो अभी तो फिलहाल मैं चलती हूँ। मॉर्निंग एट ओ क्लॉक हो रहा है और मुझे कहीं जाना है, बहुत ज़रूरी है। और बहुत ही जल्दी मैं आप लोग को एक गुड न्यूज़ दूंगी और आप लोग को भी बहुत अच्छा लगेगा। सो वेट कीजिएगा जब तक मैं वहाँ से होके आती हूँ। तो सोच रही हूँ कि आज आप लोग को गुड न्यूज़ दे दूँ या फिर एक दो दिन बाद। तो चलो जैसा होगा देखा जाएगा। बट अभी मैं जहाँ जा रही हूँ वहाँ से होके आती हूँ, फिर डिसाइड करती हूँ आपको आज बताऊँ या, या फिर दो तीन दिन बाद बताऊँ, है ना। तो चलो देखते हैं। फिलहाल तो मैं अभी जहाँ जा रही हूँ वहाँ से होके आऊँ, फिर आप लोग से मिलती हूँ। तो तब तक के लिए इंतजार कीजिएगा मेरा। ओके चलो मिलते हैं थोड़ी देर से।
सो ओके गाइज़, अभी बिल्कुल रेडी हो चुके हैं घर से निकलने के लिए। तो वही मैं आपको पानी की बॉटल और बैग वगैरह शो करा रही थी। तो यहाँ पे क्या है कि आज का जो आप ये वीडियो देख रहे हैं, सो ये वीडियो मेरा दो दिन तक कंटिन्यू रहा है। तो मतलब जैसे आप ये देख रहे हैं, सो ये इस दिन को और इसके नेक्स्ट डे तक वीडियो मेरा कंटिन्यू रहा। तो अभी आपको पता चलेगा कि दो दिन तक का मैंने क्यों कंटिन्यू किया। तो यहाँ पे देखिए अभी मैं आ चुकी हूँ घर से, काफ़ी दूर आ चुकी हूँ मैं। तो अभी आपको पता चलेगा आगे कि मैं कहाँ जा रही हूँ, क्यों जा रही हूँ, क्या मतलब बात है, सब पता चलेगा आपको इसी व्लॉग में पता चल जाएगा। तो अभी क्या है ना कि जैसे मैंने आपको बताया दो दिन तक मेरा वीडियो कंटिन्यू रहा। सो मैंने जैसे थोड़े ये जो वीडियो है आज जो बनाया मैंने, उसके बाद मैंने इसको यहीं पे स्टॉप कर दिया। नेक्स्ट डे मैंने फिर इसको कंटिन्यू करके फिनिश कर दिया। सो गाइस आजकल मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी हो गई हूँ, आपको पता चलेगा मेरा बिज़ी शेड्यूल होने का कारण।
हेलो गाइस, सो अभी आप लोग को मैं कब मिली थी? सुबह आठ बजे, है ना। और मैं भी आप लोग को टाइम दिखाती हूँ, टाइम कितना हो रहा है वो देखिए। टाइम हो रहे हैं सवा एक। ओके सवा एक हो रहे हैं। तो मैं आई हूँ कितने बजे? एक बजे आई हूँ घर पर। तो आई हूँ, हाथ पैर धोए मैंने और उसके बाद मैं चुपचाप से बैठ गई और अभी बहुत थक चुकी हूँ। तो मैं आप लोगों को बताऊंगी थोड़ी देर से कि मैं कहाँ गई थी और कहाँ इतना टाइम लगा मुझे सुबह आठ बजे से एक बजे तक कहाँ थी मैं तो आप लोग को बताऊँगी थोड़ी देर के बाद लंच कर लूँ, उसके बाद बताऊँगी। ओके चलो। Hello my YouTube family so पता है क्या हुआ कि मैंने आप लोग से बोला था कि <laughs> मैं आपको सो कर सॉरी मैं लंच के बाद आपको बताऊँगी कि मैं कहाँ गई थी, क्या है, सारी बातें बताऊँगी। बट क्या हुआ ना कि लंच के बाद फिर मैं बहुत ज़्यादा थकी थी तो फिर मैं थोड़ा सा आराम करने के लिए लेटी और फिर मेरी आँख लग गई। फिर मैं उठी वही साढ़े पाँच बजे के आसपास तो फिर मुझे क्या था ना, फटाफट से अपना डिनर प्रिपेयर करना था और चाय वगैरह बना के फिर कोई आ भी गया था तो मैं बातें करने लगी। फिर उसकी वजह से फिर मैंने कहा चलो कोई नहीं, मैं फिर आपको और मैंने सोचा कि नेक्स्ट डे आपको मैं बता दूँगी। और फिर आज भी मॉर्निंग में मैं गई थी और लेकिन फिर मॉर्निंग में मुझे बहुत जल्दी जल्दी हो रही थी आज तो मैं वीडियो नहीं बना पाई। वो जो आपने वीडियो देखा था अभी इससे पहले, वो इससे एक दिन पहले का है और ये नेक्स्ट डे का है और ये मतलब ये जस्ट उसके दूसरे दिन का वीडियो है। आज शाम से मैंने स्टार्ट किया है। मतलब मैंने कल दोपहर को वो वीडियो मतलब बना रही थी, जो मैं व्लॉग बना रही थी, उसको मैंने कल स्टॉप कर दिया था। आज नेक्स्ट डे से मैं स्टार्ट कर रही हूँ तो <laughs> हो जाता है कभी कभी ना थकान हो जाती है तो तो हाँ मैं आप लोग से बता दूँ कि मैं कहाँ, मैं क्यों इतनी बिज़ी हूँ और मैंने जैसे आपको उस वीडियो में बताया था कि मैं बताऊँगी मैं कहाँ जा रही हूँ। सो गाइस सबसे पहले मुझे कॉन्ग्रेचुलेसन बोल देना, क्योंकि अभी क्या है कि मैंने स्कूल ज्वाइन कर लिया है। सो yes मैंने स्कूल ज्वाइन किया है और टीचिंग के लिए। तो एक्चुअली क्या है कि मैं पहले भी टीचिंग करती थी, शादी से पहले मैं टीचिंग करती थी बट शादी के बाद जैसे आप लोगों को पता है बहुत सी चीज़ें रह जाती हैं, बहुत सी चीज़ें हम पीछे छोड़ देते हैं जो हम अनमैरिड लाइफ में होता है हमारा तो वो सब हमारा मतलब मेरा पीछे रह गया। तो शादी हुई, शादी के बाद बेबीज हुए, फिर बेबीज को पूरी टेक केयर मतलब मेरे ही मतलब जिम्मा था। तो जैसे आपको पता है कि जो चीज़ें मतलब एक मदर कर सकती है है ना? सो वो कोई भी हो फैमिली मेंबर में वो नहीं हो सकता। जिस जिस तरीके से मतलब माँ करती है ना, उस तरीके से कोई और कर ही नहीं सकता, चाहे वो कितनी भी हेल्प हो सकती है, लेकिन जो बेबी की टेक केयर है वो एक मदर ही कर सकती है। सो, उसकी वजह से फिर क्या हुआ कि काफ़ी टाइम मैंने इसको स्टॉप कर दिया और फिर बच्चों में बहुत अच्छे तरह से रम गई, बिज़ी हो गई अपने घर पे, बच्चों पे बहुत अच्छे से। फिर मतलब केशव है जो, उनका भी स्कूल जाने का टाइम हो गया है, नंदिता का भी स्कूल जाने का टाइम हो गया है। सो दोनों बच्चे अभी थोड़े से बड़े तो नहीं हुए हैं, पर क्या है, और स्कूल जाने का टाइम हो गया, दोनों बच्चे समझदार हो चुके हैं। तो इसकी वजह से मुझे मौका मिला और मैंने फिर से अपनी टीचिंग शुरू करने की सोची। तो बस अभी मैंने स्कूल ज्वाइन किया हुआ है और इसे कंटिन्यू करूँगी और आप लोग का सपोर्ट मिलेगा यहाँ पर ज़रूर मुझे तो अपनी व्लॉगिंग भी स्टार्ट रखूँगी, है ना? सो वही है कि आप लोगों से अपनापन मिलेगा तो मैं आप लोगों को अपनापन ज़रूर वापस करूँगी, है ना? तो बस यही था, आज मुझे आप लोग से बताना था कि मैंने फिर से अपनी टीचिंग शुरू कर दी है, फिर से मैं स्कूल ज्वाइन कर लिया है मैंने और मुझे बहुत अच्छा लगता है टीचिंग करना, मेरा बहुत मतलब मैंने टीचिंग कोर्स किया हुआ है तो टीचिंग करना मुझे बहुत पसंद है। तो अभी मैं बहुत खुश हूँ कि मुझे मेरी पसंद, कहते हैं ना जिस काम में आपको इंटरेस्ट होता है ना उस काम को आप बहुत ही अच्छे तरीके से कर पाते हो। तो मेरा बहुत इंटरेस्ट था, इसके लिए ही मैंने टीचिंग कोर्स किया था और टीचिंग भी करती थी। नाउ अभी मैंने फिर से स्टार्ट कर दिया है अपना टीचिंग जॉब। तो बस अभी न्यू न्यू मेरी जॉब है, सो मुझे वहाँ एक्टिव रहना है और मुझे मेरी व्लॉगिंग, मेरे वाईटी पर भी एक्टिव रहना है। तो देखती हूँ दोनों चीज़ें अच्छी तरह से मैनेज हो पाए तो बहुत अच्छी बात है। थोड़ी दिक्कतें तो होती हैं, कोई चीज़ें आप नई नई स्टार्ट करते हो तो उसमें आपको मतलब हो ही नहीं सकता कि प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। तो कोई नहीं, बिजी रहना अच्छी बात है, मुझे, मैं ये ऐसा समझती हूँ। तो बस अपने आप को मतलब कहते हैं ना कंफर्ट जोन में मैं अभी तक थी, तो अभी मुझे अपने आप को कंफर्ट जोन से निकालना है बाहर। और कहते हैं ना आप जितना ज़्यादा कंफर्ट जोन में रहते हो ना आप उतना ज़्यादा मतलब अनसेफ रहते हो। तो अपने आप को कंफर्ट जोन से बाहर निकालना है और लाइफ में आगे बढ़ना है और बहुत कुछ करना है, बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ सिखाना है, बस यही लाइफ है। अभी टाइम हो रहे हैं फाइव ओ क्लॉक, तो अभी बनाएंगे अपनी चाय। और अभी आप लोगों को पता है मैं थोड़ी देर पहले ही सो के उठी हूँ, तो मेरा सोया सोया फेस लग रहा होगा ना। तो मैं जब सो के उठती हूँ मुझे अपना फेस अच्छा लगता है, क्योंकि थोड़ा सा स्वेलिंग स्वेलिंग लगता है तो अच्छा लगता है। तो चलो अभी चाय बनाऊंगी, आपके साथ शेयर करूंगी। ओके चलो।
ओके गाइस, सो चाय हमारी यहाँ पे दो कप रेडी हो चुकी है। और जब आपसे मेरी बात हुई थी तब बज रहे थे शाम के पाँच और अभी बज रहे हैं शाम के छः। सो जब हस्बैंड जी घर आए मैंने तभी चाय चढ़ाई, तो यहाँ पे रेडी हो चुकी है हमारी चाय। एक्चुअली क्या है कि मुझे पतिदेव जी के साथ चाय लेना बहुत पसंद है और वैसे भी चाय में एक से भले जब दो होते हैं ना तो ही चाय का टेस्ट भी अच्छा लगता है, और हस्बैंड जी के साथ लो तो फिर क्या कहना। चलिए आपसे होते हैं मुखातिब।
हेलो, एक बार फिर से आपके सामने, और वो भी एक एक कप चाय के साथ। <laughs> चीयर्स चीयर्स।
चाय में भी चीयर्स।
और क्या, हम तो हर चीजें चीयर्स करते हैं। सो, आपको कुछ कहना है?
गर्मी हो गई है बस।
हाँ ये बात तो है बहुत तेज। अरे नहीं कैसे वैसे नहीं करो कैसे नहीं करो। वो अभी क्या है ना सडन एकदम से गर्मी पड़ रही है जयपुर में। और पता नहीं मुझे इतनी मालूम और का माहौल और जहाँ का माहौल कैसा है पर हमारे जयपुर में तो गर्म पड़ने लगी है ना कैसे जी गर्मी पड़ने लगी। सो अभी मुझको बनाना है डिनर और ये वाला ब्लॉग मैं यहीं पे एंड कर दूँगी और इसके बाद तुरंत दूसरा ब्लॉग स्टार्ट करूँगी और वो वाला ब्लॉग आप लोग को देखने को मिलेगा नेक्स्ट ब्लॉग में। ओके सो आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक छाप देना है ना? है क्या सब्जी? हार्ड वर्क करना है और कंफर्ट जोन से बाहर आना है। हार्ड वर्किंग करेंगे तो अनकंफर्टेबल तो होना ही है है ना? सो, यही है सक्सेस का मंत्र है ना? बाकी यूट्यूब पे आप लोग सपोर्ट कीजिए और यहाँ से तो आगे बढ़ेंगे ही और डबल मेहनत करेंगे है ना? क्योंकि अभी स्कूल भी ज्वाइन कर लिया है और उसके बाद फिर यूट्यूब भी देखना है तो दोनों चीज़ें मैनेज करनी है मुझे। और बाकी सबसे बड़े सपोर्टर मेरे ये हैं और आप लोग भी हैं जो मुझे हर पल हर टाइम सपोर्ट करते हैं और मुझे मैं और अच्छी से अच्छी वीडियो में अच्छे से अच्छा कंटेंट लेके आऊँ आप लोगों के लिए। इतना आप लोग प्यार देते हैं सो इसके लिए दिल से थैंक you. सो मिलते हैं आपसे अपने अच्छे से प्यारे से व्लॉग के साथ और आज के व्लॉग का करते हैं यहीं दी एंड। <laughs> और व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक छापना, ओके? और कमेंट ज़रूर करना, अपने अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट्स करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हाँ बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना। Bye bye.